वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तो 2020 test series में अगर अभी तक आपने भाग नहीं लिया है जो बिलकुल फिरी होती है ना दोस्तो सबता है में दो दिन होती है एक तो रविबार और गुरुबार को दो दिन होती है इस 2020 test series में आप भाग ले सकते हैं और इस सभी के लिए है बि समात्र 1099 में आप इसमें अड़ी से ले सकते हैं जिसमें आपको टेस्ट भी मिलेंगे बहुत सारे टिर्की वीडियो और TGT PGT इस पेशल ने चोड़ किलास वो भी आपको यहां पर मिलने बाली है ठीक है और सेल्फ इस्टेडी किलासे इस एप आपको डाउनलोड कर लेना है और एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देना है तो हमारे जितने भी साती हैं जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है और जिनको भी एडवीसल लेना है वो आज ही नीचे नमबर चल लए हैं दोस्तों इन नमबरों से संपर कर सकते हैं आपको करना क्या है दोस्तों आपको करना है इस Self Study Classes एप Play Store में जाईए इस Self Study Classes आप सर्च करिए इस एप को आप डाउनलोड करिए दोस्तों और इस एप को अध्यन कर सकते हैं बहुत अच्छे से ठीक है चलिए तो आज का सैसन स्टार्ट करते हैं आपको बताना है मलक मुहमाद जाईसी के प्रिसिद्ध प्रबंद काब्ब का क्या नाम है बताए मलक मुहमाद जाईसी का प्रिसिद्ध प्रबंद काब्ब है और उस प्रबंद नाम है मिरगाबती पदमाबत मधू मालती या फिर दोस्तो परमाल रासो के चार विकल्प में बताएं क्या हो जाएगा आपका राइट अंसर मलेक मुहमद जाईसी के प्रसिद्ध प्रबंद काब्ब का नाम क्या है प्रिथम प्रमाने के बड़ा महा काब जो माना जाता है द वो बिलकोर सही है ठीक है ये मिरगाबती के रचनाकार को अने दोस्तो कुतुबन है आपको पता है मधूमालती दोस्तो ये मंझन की रचना है परमाल रासो तो आपकी पता ही है ये जगनिक की रचना है जगनिक की दोस्तो है ये आदिकाली रचना माने जाती है जबकि प्र एकतन किस आलोचक का है विजय देव नारण साही का राम पूजन सहाय या पिरस्याम मनोहर पांडे। जाइसी का आपको बताना है। जाइसी का सभी लोग बताएंगे कि जाइसी के इस रंगार में मानसिक पक्ष प्रधान है, सारी रिक पक्ष गौण है, ये कतन किसका है। एक कतन बताएंगे प्रश्न किरमांग 386, 386 का आंसर आपको चैन करना है, राइट आंसर क्या हो जाएगा, एक कतन किसका है, कतन बताना है, शबी लोग एक बार वीडियो को लाइक जरू कर दें, एक कतन है दोस्तों राम चंदर सुकल का, जाइसी के इस रंगार में मानसिक प हट भासा में रचना की है, किस कभी ने अब हट भासा में रचना की है, जल्दी से बताईए, किस कभी ने अब हट भासा में रचना की है, इसका उत्तर आपका आना चाहिए, जल्दी जल्दी बताओ, और सभी लोगों ने आंसर बता रहे हैं, सभी लोग लगाता है, बहुत हट में दोस्तों अब्दुल रह्मान अब्दुल रह्मान यानि कि आपका टू नम्मर जो है वो बिलकुर शही है इन्होंने अब हट में रचना किये दोस्तों अब्दुल रह्मान ठीक है इनकी रचना इनका खंड काब एक आपने पढ़ा है दोस्तों संदेश रासक पढ़ा महाकाब कौनशा है कमेंट में लिखना है लाइक करना है अपने मित्रों तक सेयर करती रहें हिंदी का प्रतम महाकाब कौनशा है इसका उत्तर आपको बताना है प्रत्वीराज विजय राम चरित मानस प्रत्वीराज रासो या फिर पदमावत बताएं हिंदी का प्रतम कौन सा है और सभी लोगों ने बताया इसर प्रत्वी राज रासो यह नि कि तीन नम्मर चंद वर्दाई इसके रचनाकार हैं बहुत बढ़ी आंसर अंगला कुश्चन है देशल बैना सबजन मिठा एक अथन किसका है पंक्ती किसकी है देशल बैना सबजन मिठा एक पंक्ती क किसकी मानी जाती है अब भ्यास करना है जितना जादा भ्यास आपसे बनता है उतना जादा भ्यास करिए देशिल बैना सबजन मिठा ये पंक्ती किसकी मानी जाती है और अच्छा क्वेस्चन आया है पुरी सर ये जो पंक्ती है देशिल बैना सबजन मिठा ये पंक्ती किसकी ह बिध्यापती किसकी है बिध्यापती की यानि कि आपका चार नमबर जो है बिध्यापती के बारे में सबी लोगों को पता है कि बिध्यापती ने दोस्तों है ना तीन इनकी रचनाए अपन को बहुत पूची जाती है किरती लता इनकी पूची जाती है इनकी पदावली प्रियोफ किया गया है बीर रसकी रचनाओं में किस भासा का प्रियोफ किया गया है। डिंगल का बुंदेडी या फिर प्राकृत का आदी कालीन साहित में बीरस की कविताओं में बीरस की रचनाओं में किस भासा का प्रयोग किया गया है ये आपको बताना है प्रश्न किरमांग 390 और 390 में आपका उत्तर सभी ने बताया है कि सर वो किया है डिंगल भासा का कौन सी जनों ने आंसर बताया उनका अंसर बिलकुँ सही है उपदेस रसाइन के रचेता कौन है उपदेस रसाइन रास इसके रचेता कौन माने जाते हैं दोस्तों जिन दत्त सूरी जिन धर्म सूरी शाली बद्र सूरी या पिर धनपाल उपदेस रसाइन रास के रचेता कौन मान कौन है अच्छा क्वेश्चन है शबी लोग बताएं और आपका राइट अंसर है अंसर चला जाता है दोस्तो जिन दत्य सूरी जिन दत्य सूरी यानि कि आपका जो एक नमबर है जिन दत्य सूरी वो बिलकुर शही अंसर है ये नमबर आपका राइट अंसर है अंगला साथ राधा की महानता किस संप्रदाई की विसेशता है दोस्तों कशने के साथ राधा की महानता राधा की महानता किस संप्रदाई की विसेशता है स्री संप्रदाई की रुद्र प्रश्ण किरमांग 392 आप से पूछ रहा है आपको उत्तर बताना है जब लोग बताएंगे और जिन भी सातियों ने दोस्तों क्या नहीं किया है क्या नहीं किया है दोस्तों जिन भी सातियों ने अभी तक वीडियों को लाइक नहीं किया है वो लाइक जरूर कर देंगे ठीक है हाँ तब आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाता है दोस्तों शनकादी संप्रदाए है ना की विसेष्टा मानि जाती करशने के साथ राधा की महनता और आपका जो उत्तर है चार नमबर वो बिल्कुल शाहिए डी नमबर आपका राइट आंसर ओम जै जगदी सहरे की आरती की रचना किसने की बताईए ओम जै जगदी सहरे इस आरती की रचना बताना है किसने की दोस्तों एक वस्चन पूछा गया है कई बार है ना प्रश्ट किरमांग 393 का आंसर बताना है अपन को ओम जै जगदी सहरे की आरती की रचना किसने की है तब आपका बिल्कुल सही आंसर आ रहा है बुलिसर वो की है किसने स्रद्दा राम फिल्लोरी ने स्रद्दा राम फिल्लोरी ने यानि आपका जो ये नमबर है वो बिल्कुल सही है है ना ओमजय जगदी सरी की आरती अनामी का काब किसके द्वारा रचित है अनामी का काब किसके द्वारा रचित है निराला, अग्ये, धूमिल या फिर सुमन बताएं निराला काब किनके द्वारा रचित माना जाता है सभी लोग वीडियो को लाइक जरू कर देंगे एक बार ठीक है गीता देवी जी, आकास जी, आमित जी सभी लोग बताएंगे अनामिका काब किसके द्वारा रचित माना जाता है अच्छा क्वेस्चन है, अनामिका काब आपसे पूछा गया है और आपका राइट अंसर हो जाता है दोस्तों क्या यह है निराला, निराला यानि की बी नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा अनामिका काब किसके द्वारा रचत है तो वो रचत है निराला के ठीक है बी नमबर बिलको राइट आंसर नहार की रचना किसने की दोस्तों नहार के रचनाकार कौन माने जाते हैं ये किसकी रचना है ये आपको बताना है सबी लोग वीडियो को लाइक कर दें और जिन भी सा को अभी भी कोर्स में एड़ीशन लेना है टीजीटी पीजीटी वाले साथी वो ले सकते हैं आराम से बहुत अच्छा अध्यान कर सकते हैं अभी आप मात्र दश्रों नियानवे में एड़ीशन ले सकते हैं दोस्तों इस एड़ीशन में आप बहुत अच्छा अध्यान कर सकत है ना रहे सबास से प्रभावित माने जाती हैं बोधधिन धर्म से प्रभावित माने हैं है नहीं surprised ग्यानपीड प्रोषकार किस रचना के लिए मिला फिस स्वेंधि में च्टङबरा के लिए हैं पंतिजी माने जाती चदंबरा के हैं अब नरीश मेता को ग्यानपीट प्रुशकार किस रचना पर प्राप्त हुआ महाप्रस्थान शंपूर रचना करमे बन पाकी सुनो या पर संसाई की एक रात के लिए और सबी लोगों का अंसर बताया है कि सरे संपूर रचना करम के पाक माना जाता है ये कोस्चन तो आप से कई बार पूछ लिया गया है फिर भी आपको उत्तर बताना है नाटक में कितने रसों का कितने रसों का परिपाक माना जाता है दो दस साथ या फिर आठ नाटक में कितने रसों का परिपाक माना जाता है इसका उत्तर सभी लोगों क बताया कि ओले सर नाटक में आठ रस्टों का परिपाक माना जाता है चार नम्मर आपका बिल्को सही है बैसे भी आपने पड़ा है कि सर भरत मुनी ने आठ रस ही माने हैं कितने माने हैं आठ रस ही माने हैं ठीक है तो यहां पर आपका राइट अंसर आठ है काल किरम अनुसार इनमें से सबसे पुराने लेखक कौन माने जाते हैं बताएं जल्दीशे वीडियो को लाइक कर दें एक बार इनमें से सबसे पुराने लेखक आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा आप लोगों का काल क्रमानुसार इनमें से सबसे पुराने लेखक कौन है कौन है सबसे पुराने लेकग और सीधा अंसर जा रहा है सभी लोगों का जा रहा है भारतेंदू हरीस्चंदी की और इसारा है सभी का पुरी सर हरीस्चंद जी है भारतेंदू जी है सबसे पुराने पूराने हेना तो इनका आपका जो तीन नंबर है वो बिलकूर साहित नागर उनद्वारा रचत मचवारों के गबन पर रचना कौनसी है दोस्तों मचवारों के जीवन पर रधार्यत रचना कौन सी है उपन्यास बताना है कौन सा उपन्यास है वो जो मच्छवारों की जीवन पर आधारे थे बूंद और समुद्र है बरण की बेटे सागर लहने और मनों से आपे डूब है ना इन में से आपको चेंड करना है सभी लोग वीडियो को लाइक कर दे एक बार और ज आगरजन द्वारा रचेत मच्छवारों के जीवन पर आधारे जो रचना है दोस्तों वो कौनसी है वरुन के बेटे वरुन के बेटे है ना वरुन के बेटे ये बी नम्मर आपका बिल्कुर सही हो जाएगा वरुन के बेटे राइट आंसर हो जाएगा यहां पर मच्छव मचवारों के जीवन पर आधारित है। है ना, बी जन्होंने बताया है, उनका आनसर सही है। की सागल लहरें और मनुस कौंसा है? पत आपका राइट आंसर जाता है, दोस्तों, बरौन के बेटे, बरौन के बेटे यानिकी बी नंश लाइट क와रफार बताना था। बी नम्मर आपका यहां पर राइट आंसर है अंगला है महाकाल उपन्यास के लेका कौन है महाकाल उपन्यास के लेका कौन है बताइए अमरतलाय हैं अमरतलाल लांगर हैं विश्णू प्रभाकर हैं या फिर उदैश अंकर भट्ट हैं बताएं महाकाल उपन्यास के लेकक कौन है जल्दी से आपको चेन करना है और यहाँ पर महाकाल उपन्यास के लेकक आपको वताना है और महाकाल जो उपन्यास है वो उपन्यास किसका है किसका है अमरतलाल राय का है अमरतलाल लांगर का है या फिर दोस्तो बिश्रू प्रभाकर या उदैशंकर भट्टे है ना यहाँ पर सीधा उत्तर आपका जाता है दोस्तो अमरतलाल नांगर है ना अमरतलाल लांगर यानि कि आपका जो टू नम्मर है वो बिल्कुर सही है है ना अब आपको बताना है सागर लहरें और मनुस्थ के रचनाकार कौन है सागर लहरें और मनुस्थ के रचनाकार कौन है जल्दी से बताओ सागर लहरें और मनुस्थ के रचनाकार कौन है महाकाल उपन्यास के लेका कमरत लाल नांगर है यानि बी नम्मर आपका विल्कु सही है यहां पर तो ठीक है आपको बताना है सागर लहरें और मनुस्त से यह इसकी रचनाकार कौन है पटाक से बताएं देज विवाजन की तराजदी किस उपन्यास में वरने थे सागर लहरें और मनुस्त के रचनाकार कौन है यह बताओ पहले तो और यहां पर तीन सु निन्यानवे में आपसे क्या पूँचा गया था इसमें आपसे दोस्तो नागर जुन द्वारा रचित पूँचा गया था है ना और आपको पता कि सागर लहने और मनुस ये किसका है ये उदैसंकर भट्ट जी का है है ना उदैसंकर भट्ट का देज विभाजन की तराशदी किस उपन्यास में वरने थे देज विभाजन की तरासदी जल्दी से बताओ देज विभाजन की तरासदी किस उपन्यास में वरने थे और आपका सीधा उत्तर जाएगा जूटा सच जूटा सच इसकी रचनाकार कौन है यस पाल जूटा सच यस पाल ठीक है यस पाल आपका सही है तीन नमबर आपका बिलकूर सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया अंगला कॉस्चन इन वे सी कौन सा उपन्यास भीस में साहनी द्वारा रचित नहीं है तो बताएं कौन सा उपन्यास बीस में साहनी द्वारा रचित नहीं है वो बताना है लाइक जरू कर दें एक बार जहरोके नहीं है कडिया नहीं है बसंती नहीं है या फिर पीडिया नहीं है इनमें से कौन सा उपन्यास भीस में साहनी द्वारा रचित नहीं है इसका उत्तर आपको बताना है और इसमें आपका बिलकुल शही आंसर आया है पीडिया बहुत बढ़िया पीडिया ये भीस में साहनी का नहीं है बसंती कडिया और जरू के ये तीनों हो जाएंगे आपका उत्तर चौते की तरफ जाएगा चार नम्मर की तरफ जाएगा कौन सा कहानी संग्रह प्रेम चंद का नहीं है दोस्तो प्रेम पच्चीसी प्रेम दौदसी मुहबत की राहे या फिर सब्त सरोज कौन सा कहानी संग्रह प्रेम चंद का नहीं है कौन सा कहानी संग्रह प्रेम चं नहीं है बताएं कौन सा कहानी संग्राय प्रैंशंदका नहीं है इसका उत्तर आपको बताना है सभी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा प्रशने किरमांग 403 आपको बताना है कौन सा कहानी संग्रै प्रेम चंद का नहीं है इसका उत्तर आने चाहिए और सबी लोगों ने आंसर बताया है कि सर महबत की राहें क्यानी तीन नमबर ये नहीं है गुंडा कहानी प्रसाथ के किस कहानी संग्रै में संक्लेत है इसका उत्तर आपको बताना है इंद्रजाल आकास दीप पृतिध्वनी या फिर आंधी गुंडा कहानी संग्रह कहानी प्रिसाद की किस कहानी संग्रह में शंकलित है प्रश्न किरमांक 404 में इंद्रजाल में है क्या है ना आकास दीप में है तो बिलकुल सही आंसर है मुली सर इंद्र जाल टिक कर दो मैंने इंद्र जाल लगा दिया गुंडा कहानी इंद्र जाल कहानी शंगरे में दोस्तो संग्रीत है अंगले क्वेस्चन क्यों हम बढ़ेंगे अंगला क्वेस्चन देखेंगे बाल मुकंद गुप्त ने किस बर्स में प्रताप नारान पर हि ये question पूछा जाता है दोस्तों कि हिंदी का प्रतम संस्मान बाल मुकंद गुप्त ने लिखा था प्रताप नाराण मिस्तर पर तो किस तन में लिखा था ये question आया हुआ है पिछले एक्जामों में बाल मुकंद गुप्त ने किस बरस में प्रताप नारायन मिस्तर पर दोस्तों हिंदी का प्रतम संसमराल लिखा था 1910 में, 1948 में, 16 में या पर 1907 में 405 का उतर सभी लोगों को बताना है और जिनोंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वो लाइक जरूर करें, लाइक सभी को करना है और जिन भी सातियों को model paper पर दोस्तो model paper लेना है वो model paper ले सकते practice के लिए जिनको दोस्तो test series लेनी है 3000 प्रशनों की वो test series ले सकते हैं जिनको संस्कृत बाला syllabus की अनुसार course लेना है तो recorded video वो उसमें आपको मिल जाएंगे संस्कृत बाले भी बाजे पाएलिया के गुंगरू के लेका कौन है बाजे पाएलिया के गुंगरू ये 406 का उत्तर आपको बताना है बताएं बाजे पाए लिया के गुंगरू के लेखक कौन माने जाते हैं इसका उत्तर आपको चेहन करना है सबी लोग बताएंगे अच्छा कॉस्चन है कनया कनया का चक्कर है देखते हैं कौन कनया बनता है कौन का अंसर सही आता है और बहुत सारे लोगों ने अंसर सही बताया है उन्हें सर कनया लाल मिस्तर प्रिभाकर है ना ये नम्मर आपका बिलकुश चाहिए बहुत बढ़िया ये नम्मर आपका राइट अंसर हो जाता है, इनमे से कौन सी किर्टी संसमर्ण विधाकी नहीं है, पत के साती, हम हसमत, लोट आउधार या फिर मित्र शंबाद, कौन सी रचना संसमर्ण विधास से संबन्दित नहीं है, इसका उत्तर आपको लिखना है, चार बिकलप है कौन सी किर्टी शंसमरण विधा की नहीं मानी जाती पत्के साती हम हसमत लोटाउधार या फिर मित्र संबाद प्रश्ण किरमांक 407 और 407 में नहीं मानी जाती पूछा गया आपसे तो नहीं मानी जाती में बहुत सारे लोगों ने आंसर बिलकुर सही बताया है मित्र संबाद यानी चार नंबर चार नंबर मित्र संबाद आपका बिलकुर सही है वैरी गोड आंसर अंगला कोस्चन देखते हैं दोस्तों आप प्रवासी की आत्राएं नामा किर्टी के रचनाकार कौन है आप्रवासी की यात्राएं एक किर्टी किसकी है इस किर्टी के रचनाकार कौन है बताएं आप्रवासी की यात्राएं डाक्टर नगेंदर दोस्तों है ना अभी मन्यू अनंत डाक्टर धरंबीर भारती या फिर कनया लाल नंदन आप्रवासी की यात्राएं की रचनाकार कौ नहीं कौन सा प्रस्ण एक्जाम में आपके आ जाएं इसलिए दोस्तों अभ्यास करना बहुत जरूरी है आप रवासी की आत्राएं नामाग कृती के रिचनाकार कौन है डाक्टर नगेंदर हैं क्या है ना या फिर दोस्तों अभी मन्यू अनंत हैं धरंबीर भारती या फिर क दोरे बार ब्यूरे बार दोस्तों वरणन इवराज की यात्रा सीरसक से किस ने किया प्रिंसाब बेल्स हैं या फिर भगवान दीन दुबै ने प्रिंसाब बेल्स की भारत यात्रा का बिस्तरित और बेवरे वार वरनन इवराज की यात्रा सीड़ सक से किसने किया किसने किया सबी लोग बताएं इवराज की यात्रा नाम से प्रश्न किरमांग 409 और 409 में इवराज की यात्रा नाम से बहुत सारे लोग आंसर बता रहे हैं आंसर अधिकांस लोगों ने बताया है दोस्तों क्या है ना सी की तरब जा रहा है सबी लोगों का आंसर बहुत बढ़ी आंसर चंडी प्रसाद आपका बिलकुर शही है चंडी प्रसाद से हैं है ना इन्होंने इवराज की यात्रा सीड़ सक्से दोस्तों इन्होंने इसका विवरेवार वर्नन किया है चंडी प्रसाद ने और तीन नम्मर आपका बिलकुर शही है सबी लोगों को बताना है सबी लोग बताएंगे और जिन भी सातियों को एप डाउनलोड जरूर करने सबी लोग Self Study Glasses यहाँ पर आपके लिए Free Test Series भी होती है और जिनको Paired Test Series लेनी है वो Paired Test Series भी ले सकते हैं दोस्तो निर्मल बर्मा का यात्रा सिंस्वन्ट चीनों पर चांदनी आधारित है तो किस पर आधारित है बहुत बढ़िया अंसर आपको लोगों ने लगाया है यूरोप प्रवास पर आधारित है यानि कि आपका जो C नमबर है वो बिलकुश सही है यूरोप प्रवास पर आधारित है बहरी गोड तीन नमबर राइट आंसर गालेव चूटी सराब किसकी आत्म कथा है मुद्रा राक्षस की कमले स्वर की मोहार राकेस या फिर रबेंद्र कालिया गालेव चूटी सराब कि रिचनाकार कौन माने जाते हैं और ऐसे कितने हमारे साथी हैं जिनने अभी तक सेल्फ स्टडी के लासे इसका एप डाउनलोड नहीं किया एप को जरूर डाउनलोड करें है ना और गालेव चूटी सराब ये आपको बताना है सबी लोग बताएंगे गालेव चूटी सराब इनमेंसे किसकी आत्म कथा है और उत्तर आपका सीधा चला जाता है दोस्तो क्या चला जाता है रबिंद्र कालिया रबिंद्र कालिया यानि की चार नम्मर आपका बिलकु सहहै रविंदी कालिया आपका राइट आंसर है अंगला क्वेस्चन है मैं बोरी साइल्ला किसकी रचना है अनामिका की महुआ मा जी मैत्रई पुस्पा या पिर दोस्तो रविंदी कालिया मैं बोरी सा इल्ला किसकी रचना है किसकी रचना माने जाती है मैं बोरी सा इल्ला के रचनाकार कौन है बहुत अच्छा प्रस्ण हैं दोस्तो बोरी सा इल्ला बोरी मैंने याद भी करवाया था बोरी बोरी में भरना है क्या बोरी बताते हैं कि देखते कौन कौन सही बता रहा हमें बोरी सा इल्ला 412 412 का आंसर सभी को बताना है और राइट आंसर आपका जाता है दोस्तो बोरी में भरना है बोले सर हमें बोरी बोरी में भरना है क्या महुआ महुआ जानते हैं महुआ महुआ का पेड़ आपने देखा होगा महुआ आते हैं तो ये महुआ हमें बोरी में भरना बोरी बोरी में भरना महुआ तो बोरी से बोरी सा इल्ला और दोस्तो महुआ माजी यानि कि टू नम्मर आपका बिलकुँ सही है इन मैंसे नई कहानी आंदोलन की प्रारंब करताओं में कौन नहीं है नई कहानी आंदोलन नई कभी तांदो दोस्तो चवी लोग बताएंगे मोहन राकेस इनमें नई कहानी अंदुलन के प्रारण jugarता हुं मैं कौन नहीं हैं वह बताएंगे ऑर शही आंसर क्या होगा महुआ माझी कि नई कहानी आंदुलन के प्रारम्ब करताओं में कमलेस्वर राजंद्रियादव ग्यान रंजन या फिर मोहन राकेश और बिल्कुर सही आंसर आ गया सबी लोगों का इसर इसका टिक लगा दो ग्यान रंजन है ना ग्यान रंजन यानि की तीन नम्मर सी नम्मर आपका बिल्कुर सही है नाचो बहुत नाई का कौन है नाई का कौन है मिरनालनी बुधिया निर्गुनिया या फिर सिलिया नाचो बहुत गुपाल नाचो बहुत गुपाल इसके रचनाकार भी आपको बताना है इसके रचनाकार कौन है नाचो बहुत गुपाल इसके रचनाकार कौन है और इसकी नाई का कौन है ब और सबी लोगोंने बिल्कु सही आंसर बताया है इसनाचो बहुत गुपाल की नाईका और निर्गुनिया कौन है निर्गुनिया है निर्गुनिया यानि तीन नंमर आपका बिल्कु सही है सी नम्मर आपने जिस जिनों ने भी सी बताया है उनका निर्गुनिया बिल्कु सही है नाचो बहुत गुपाल की रचनाकार कौन है जल्दी से पटापट लखना है निर्गुनिया आपका सही हो जाएगा एह पतबंदू था उपन्यास के लेका कौन है बहुत बढ़िया गुपाल है ना बेरी गुट यहां पर बताना एह पतबंदू था उपन्यास के लेका कौन माने जाते हैं एह पतबंदू था उपन्यास के लेका कौन है और यहां पर आपका राइट आंसर क्या है नरेश महता है बिबे की राये हैं है ना या फिर दोस्तों स्रीलाल चुकले या राजंďर अवस्थी एह पतबंदू था बहुत बढ़िया very good answer answer आ गया है नरेश महचा ठीक है ना चो बहुत गोपाल अमरित लाल लांगर का है very good यह पतबंदू था यह उपन्यास के लेका के कौन नरेश महता नरेश कैसे बन गया बोली सर ये तो पतबंदू था ये नरेश कैसे बन गया रंगदे बसंती चोला नाटक के रचनाकार कौन है रंगदे बसंती चोला ये किसका नाटक है नरेश महता का है बिबे की राय का है बीश में सायनिया फिर बिनोध रस्तोगी बिनोध रस्तोगी रंगदे वसंती चोला नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं इसका उत्तर आपको बताना है चार बिकल्प आपके सामने है रंगदे वसंती चोला नाटक के रचनाकार आपको बताना है और बहुत बढ़ी आंसर देखते हैं कौन-कौन सही बता रहा है आ ये भीस में साहिनी का है, रंगदे बसंती चोला, ये जो नाटक है, ये भीस में साहिनी का है, सी नमर आपका बिलकुल शही है। चंद्र कांता बताएं जल्दी से भारतेंदु कालिन के सो पन्या से आदुनिक्ता की सुरुआत माने जाती है अच्छा कॉस्चन है और सभी लोगों ने बताया है इसले इसमें परिक्षा गुरू लगा दो परिक्षा गुरू मैंने लगा दिया 1882 का है ये है ना अंगला कॉस्चन देखो मादा कैक्टस नाटक के लेका कौन है मादा कैक्टस ये नाटक किसका है दोस्तों मादा कैक्टस ये नाटक भी कई बार पूचा गया मादा कैक्टस नाटक के रचनाकार कौन माने जाती है मादा केक्टस नाटक के रचनाकार कौन माने जाती रांगी रागव लच्वी नाराण लाल हरी कश्न प्रेमी या फिर जै संकर प्रिसाद मादा केक्टस नाटक के रचनाकार कौन है और उत्तर है यहाँ पर क्या बताया आप लोगों ने आप लोगों ने उत्तर चेन किया है इस है लच्वी नारण लाल यानि की वी नमबर जो है मादा केक्टस नाटक के रिचनाकार लच्वी नारण लाल हैं वेरी गोड आंसर बहुत बढ़िया यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार ज्वाला मुखी इसका संबंद किस्से है चंद्रगुप्त कारने लिया दु सिसकंद्रगुप्त बसंत सेना तो बताएं ये कथन आपसे है दोस्तों ये संबाद जो है ये किसका किस्से है यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार ज्वाला मुखी आज ही अपनने पड़ा था नाटक में देखते हैं कौन बता पा रहा है इसका सही उत्तर यदि प्रेम ही जीवन का सत्य है तो संसार ज्वाला मुखी ये बताना है पताएं कौन कौन बता रहा है और बहुत बढ़िया अंसर आया है किसर इसका उत्तर ही आपको लगाना है तो आप ये नंबर लगा दो ये नंबर आपका यहाँ पर बिल्कुश सही हो जाएगा दोस अब यहाँ पर दोस्तों अपन को पढ़ना है अंगला कॉस्चन गीती नाट अंधा योग अंधा अपन ने आज गीती नाट पढ़े थी ना ये अंधा योग क्या है ये गीती नाट है हिंदी का प्रतम गीती नाट कौन सा है करुनाला है है ना करुनाला अपन ने पढ़ा ह एप आपको बताने कि इसके रचनाकार कौन है अन्धा योग के अन्धा योग के रचनाकार कौन माने जाते हैं इसका आंसर सभी लोग बताएंगे एक बार वीडियो को like जरू कर दें दोस्तों अपने मित्रों तक share कर दें ये सेहसन रोज 9 बजे होता है अभी offer चल ला है जिन भी सातियों को test series लेना हो जिन भी सातियों को दोस्तों आपको model paper लेना हो जिन भी सातियों को admission लेना हो निचोड किलास में वो ले सकते हैं मात्र 1999 म special class में है ना घीति नात्त अंधा यो किसकी रचना है वेखा हैं तो आप ने बिल्कुँ सही बताया धरम भीर भारति आसार्ट का एक दिन में किसका भाव भीना और प्रैम विभोर ब्यक्तित तो भरता है दोस्तों बताएं आसार्ट benuthtır का एक दिन इसके रचनाकार कौन है इसके रचनाकार भी आपको बताना है आसाड का एक दिन की रचनाकार कौन माने जाते हैं यह उत्तर बताना है तो यहाँ पर आसाड का एक दिन इसमें आपको यह चैन करना है और इसके रचनाकार भी बताना है दो कोस्चन आपसे पूछ लिए गए त तो आपने बता दिया है बिलकुर सही आंसर, किसका भाव भीना और प्रेम विबोर वेक्तित्तों का उबरता है, तो वो है मल्लीका का, किसका मल्लीका, मल्लीका का, यानि की भी नम्मर आपका बिलकुर सही है, भाव विबोर प्रेम माय, है ना तो यह मल्लीका भी ची नम्मर आ मोहन राकेस का है दोस्तों मोहन राकेस की कौनसी रचना नहीं है उसका उत्तर सभी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा कौन सी रिचना मोहार राकेश की नहीं है ये असाड का एक दिन तो आपने अभी पढ़ा है है ना लहरों की राजहंस भी आपको पता है और कौन सी नहीं है छोटे छोटे ताजमहल यानि कि आपका एकी तरह पुत्तर चला जाता है ये मोहर राकेस की रिचना नहीं है दोस्तों छोटे-छोटे ताजमहल है ना आचरन की सब्विता निबंद के लेकर कोन है आचरन की सब्विता ये किसका निबंद है चंद्रधर सर्मा गुलेरी का, अध्यापक पूर्ण सेंका, स्याम सुंदर दास का या फिर बालमकुंद गुप्त का बताएं सबी लोग आचरण की सब्विता निबंद के रचनाकार कौन माने जाते हैं यह आपका प्रशन है और आपने बहुत बड़ी आंसर बताया है कि सर आचरण की सब्विता के जो रचनाकार है यह जो निबंद है यह निबंद है दोस्तों किसका अध्यापक पूर्ण सेंका अध्यापक पूर्ण सेंका निवंध है क्यानि कि आपका जो B-number है अध्यापक पूर्ण सें वो बिल्कुर सही आंसर है B-number आपका right answer हो जाएगा अंगला question है आठवा सर्ग किसका नाटक है? आठवा सर्ग किसका नाटक है? की बताना है आपको आठबा सर्ग किसका नाटक है जैसेंकर पिरसाद का भारत इंदू हरिस्चन्द का सुरेंद बर्मा का या फिर बाल मुकुंद गुप्त का आठबा सर्ग किसका नाटक है इसका उत्तर आपको लिखना है और आठबा सर्ग दोस्तो बहुत बढ़ी आंसर है शबी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा आठबा सर्ग सुरेंद्र बर्मा आठबा सर्ग सुरेंद्र बर्मा जो आपने बिल्कुछ सही आंसर बताया तीन नम्मर आपका बिल्कुँ सही हो जाएगा वेरी गोड आंसर बहुत बढ़िया अब जिन भी सात्यों को दोस्तो सेल्प स्टडी किलासे से एप में एड़ीसन लेना है बिस्तरे तद्ध्यान प्लस टेस्ट ट्रेक निचोड किलासे इस सारी चीज़ें आपको पढ़नी है लाइब किलासे पढ़नी है प्लस रिकॉर्डेट कोर्स पढ़ना है तो अभी आपको सेल्प स्टडी किलासे से एप डाउनलोड करना है ठीक है अभी डाउनलोड करिए और दोस्तो आज ही एडवी से लेकर कि अध्यान करिए अध्यान आपके लिए बहुत जरूरी है अभ्यास आपके लिए बहुत जरूरी है इसमें आपको लगबग दोस्तो इस 1999 के कॉर्स में आपके लिए दोस्तो 2000 प्लस question की test series मिलेगी test मिलेंगे topic wise है ना बिस्तरे तद्धन मिलेगा test trick वाले वीडियो मिलेंगे doubts वाले वीडियो मिलेंगे निचोड class जो TGT PGT के लिए special class है वो class भी आपको यहाँ पर मिलने वाली है और यह जो course है आपके junior test के लिए भी important रहेगा जूनियर सोपर test के लिए भी important रहेगा तो जिन भी सात्कियों को अभी course में एड़िसल लेना है अभी offer है तो अभी offer का लाव लेते हुए दोस्तों एड़िसल लें अपना अध्यन करें अपने मित्रों तक सेयर करते रहें राम मिलन जी मोहे तनूप जी आसा जी ठीक है और ललिता जी जित्यंद्र जी बीनू जी और दोस्तों विश्वास मलिक जी गीता देवी जी हैना निरूपम जी सरीता जी देवेंद्र जी आरती जी पलक जी जया जी बहुत बढ़िया बीनू जी राम मूरज जी मोहेद जी तनू जी कुरैसी जी जनवाद सभी साती वीडियो को लाइक करते रहें एप को डाउनलोड कर लें एप में जाकर कि रैटिंग भी आप लोग दे सकते हैं एप आपको कैसे लगा आपको किस परकार से मददगार हो रहा है सेलप स्टड़ी के लासे से बोग आप पर एक कमेंट आपका जरूर देखन हूँ कि बहाँ पर किस किस ने कमेंट किये हैं किस किस को अच्छा लग रहा है एप है ना और दोस्तों आपको रिब्यू जरूर देना है सेलप स्टड़ी के लासे से एप पर जाकर के प्ले स्टोर में जाकर के ठीक है बिलकोल है ना दीक्छा दार्सू हरियों जी रागनी गीता जी नीरत जी डॉली जी और सभी सातियों को धनवाद अजय कुसवाहा हैमलता जी सपना जी पुसपा जी मनीशा राम जी नीरत जी ससी जी जितेंदर रामलाल जी ठीक है सभी सातियों को धनवाद संजय पाटक जी और नेभे जी बहुत बढ़िया रेखातर पाटी ज धन्वाद धन्वाद सभी सातियों को ठीक है बहुत बढ़िया जै हिन दस बजे दोस्तो एक्जाम पर पर किलास होगी उसको जरूर अटेंड